दोस्तों आज हम पढ़ेंगे बाबर के जीवन के प्रमुख घटनाक्रम के बारे में और साथ ही साथ इसे हम एक ट्रिक के माध्यम से पढ़ेंगे ताकि आप फ्यूचर में अगर इसमें से कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं तो आप कभी कोई क्वेश्चन गलत ना कर पाएँ और आप जो है बिल्कुल राइट मार्क करके आएँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का टॉपिक और देखते हैं ट्रिक क्या है। तो ट्रिक है 26 में पानी पिया, 27 में खाना खाया, 28 में चल दिया, 29 में घर गया और 30 में मर गया। बिल्कुल आपको एक सिंपल सी लाइन है जो कि आपको याद रखनी है। 26 में पानी पिया, 27 में खाना खाया, 28 में चल दिया, 29 में घर गया और 30 में मर गया। ये लाइन अगर आप याद रखेंगे तो बाबर के जीवन की जो महत्वपूर्ण घटना है उसको आप कवर कर लेंगे और बाबर के जीवन से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं उससे उसके द्वारा लड़े गए युद्धों के मामले में क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आप कभी भी गलत नहीं करेंगे। तो चलिए दोस्तों डिटेल में देखते हैं अब इसको क्या है ट्रिक। तो 26 में पानी पिया से बन जाएगा 1526। 26 का मतलब 1526। ये 26, 27, 28, 29, 30 जितने भी हैं सबके आगे आपको 15 लगाना है, यानी 1526, 1527, 1528, 1529 और 1530। तो 26 में पानी पिया से क्या होगा, 1526 ईस्वी, 26 से बन जाएगा 1526 और पानी पिया से बनेगा पानीपत। तो 26 में पानी पिया यानी 1526 में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ। किस किस के मध्य हुआ था? इब्राहिम लोदी, और हम बाबर की बात कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था 1526 में पानीपत का प्रथम युद्ध। अगर कभी इसकी डेट पूछ ली जाती है, ये तो सन है, अगर डेट पूछी जाती है तो 21 अप्रैल सर 1526 को ये युद्ध लड़ा गया था। यह एक ऐसा पहला युद्ध था जिसमें तोप तोप वगैरह का इस्तेमाल किया गया था, अदरवाइज इससे पहले तलवार भाले इन सब से युद्ध लड़ा जाता था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 27 में खाना खाया, 26 में पानी पिया क्लियर हो गया, यानी 1526 में पानीपत का युद्ध। अगला है 27 में खाना खाया। 27 में खाना खाया से मतलब मैंने आपको बताया कि सबके आगे 15 लगाना है, यानी 1527, 1527 में क्या हुआ था, खाना खाया था। 1527 खाना खाया से खानवा, तो 1527 में खानवा का युद्ध हुआ था। किस किस के बीच में हुआ था? राणा सांगा और बाबर के बीच में। अगर इसकी डेट पूछी जाती है तो डेट है इसकी 16 मार्च सन 1527। कहाँ युद्ध हुआ था ये? आगरा से 35 किलोमीटर दूर खानवा गांव में बाबर और मेवाड़ के शासक जो थे राणा सांगा, उनके मध्य ये युद्ध लड़ा गया था। ओके फ्रेंड्स, अगला है 28 में चल दिया।
तो 28 यानी 1528, चल दिया यानी चंदेरी, चल से बन जाएगा चंदेरी, 28 से बन जाएगा 1528। तो 1528 ईस्वी में कौन सा युद्ध लड़ा गया था? चंदेरी का युद्ध लड़ा गया था। और किस किस के बीच में लड़ा गया था ये? मेदिनी राय और बाबर के बीच में। मेदिनी राय कौन था? यह राणा सांगा का बहुत ही खास आदमी था। और जो ये खानवा का युद्ध हुआ था 1527 ईस्वी में, इसमें राणा सांगा की तरफ से युद्ध में मेदिनी राय ने भी भाग लिया था। लेकिन जब उसने देखा कि राणा सांगा युद्ध में परास्त हो रहा है, परास्त हो चुका है, तो वह चुपचाप वहाँ से निकल गया था, वहाँ से चला गया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो 1528 का युद्ध, चंदेरी का युद्ध मेदिनी राय और बाबर के बीच में लड़ा गया था। चंदेरी का युद्ध का एक इतिहास ये भी है कि चंदेरी का युद्ध जो था वो चंदेरी के नाम से फेमस क्यों हुआ? क्योंकि चंदेरी का किला था, अच्छा किले के नाम पे ही ये युद्ध लड़ा गया था। चंदेरी का किला क्या है कि बाबर ने जब राणा सांगा को हराया तो उसको पता था कि कुछ राजपूत बच गए हैं और राजपूत जो हैं कुछ इधर उधर चले गए हैं, तो उसको डर था कि ये राजपूत शक्ति दोबारा इकट्ठी होके दोबारा उसके सामने एक परेशानी खड़ी कर सकती है। तो उसने राजपूतों को मिटाने की जो ठान ली कि वही राजपूतों को ख़त्म करना है, तो उसने एक नई चाल चली कि जो चंदेरी का किला था उसने मेदिनी राय से डिमांड करी कि आप हमें चंदेरी का किला दे दीजिए और बदले में मेरे द्वारा जीते गए बहुत सारे किले हैं उनमें से आप कोई भी एक किला ले लीजिए। लेकिन मेदिनी राय ने इस प्रपोजल को स्वीकार नहीं किया और उसने मना कर दिया कि नहीं, मैं चंदेरी का किला आपको नहीं दूंगा। जिसके कारण क्या हुआ कि बाबर ने आक्रमण कर दिया और मेदिनी राय के साथ उसका युद्ध हुआ, जिसमें मेदिनी राय परास्त हो गया और बाबर की विजय हुई। इस प्रकार से चंदेरी का किला जो है वो बाबर के आधिपत्य में आ गया। ओके फ्रेंड्स, तो अभी तक हमने पढ़ लिया 26 में पानी पिया यानी 1526 में पानी पानीपत का युद्ध, 27 में खाना खाया यानी 1527 में खानवा का युद्ध, 28 में चल दिया यानी 28 में चंदेरी का युद्ध, 1528 में चंदेरी का युद्ध। अब है 29 में घर गया, 29 में घर गया यानी 1529 और घर गया से घाघरा का युद्ध। तो 1529 में घाघरा का युद्ध हुआ था, किस किस के बीच में हुआ था? महमूद लोदी और बाबर के बीच में। ये महमूद लोदी कौन था? ये महमूद लोदी जो है इब्राहिम लोदी का भाई था। इब्राहिम लोदी कौन? जो 1526 में जिसका जो इब्राहिम लोदी बाबर से हार गया था पानीपत के प्रथम युद्ध में। ओके फ्रेंड्स, तो ये आपको याद रखना है। घाघरा का युद्ध जो था वो अफगानों ने इब्राहिम लोदी के भाई महमूद लोदी के नेतृत्व में बंगाल सॉरी बिहार पर अधिकार कर लिया था और बाबर के लिए एकमात्र विरोधी रह गया था। तो बाबर ने अपने सभी विरोधियों को मिटाने की सोची थी। इसी प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए बाबर ने 6 मई पंद्रह सौ उनतीस को बंगाल व बिहार की संयुक्त सेना को घाघरा नदी के तट पर ये युद्ध लड़ा गया था, इसे इसे इसीलिए इसे घाघरा का युद्ध कहा जाता है। तो घाघरा नदी के तट पर बंगाल और बिहार की संयुक्त सेना जो लड़ रही थी उसको उसने हरा दिया और इस प्रकार से बाबर ने अपना साम्राज्य का और ज़्यादा विस्तार कर लिया था। ओके फ्रेंड्स, क्लियर है? तो अभी तक हमने पढ़ लिया 26 में पानी पिया यानी 1526 में पानीपत का युद्ध, 27 में खाना खाया यानी 1527 में खानवा का युद्ध, 28 में चल दिया यानी 1528 में चंदेरी का युद्ध, 29 में घर गया यानी 1529 में घाघरा का युद्ध और 30 में मर गया यानी सन 1530 ईस्वी में बाबर की मृत्यु हो गई थी। ओके फ्रेंड्स, तो इस प्रकार से मैंने आपको बाबर के जीवन के घटनाक्रम के विषय में बताया और उसको एक ट्रिक के माध्यम से बताया जो कि बहुत सिंपल ट्रिक है। 26 में पानी पिया, 27 में खाना खाया, 28 में चल दिया, 29 में घर गया और 30 में मर गया। अगर इस ट्रिक को आप याद रखेंगे तो यकीन मानिए आपका एग्ज़ाम में जो भी इस युद्ध से रिलेटेड या रिलेटेड जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, और जैसे मैंने आपको एक विस्तार में भी उस युद्ध के बारे में जानकारी दी है, अगर आप इस वीडियो को ढंग से देखेंगे तो आपका बाबर से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछा जाएगा आपका कभी कोई गलत नहीं होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप इस ट्रिक को ज़रूर याद रखिए। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, साथ ही साथ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी अधिक से अधिक संख्या में शेयर करें। तो दोस्तों अगर इस वीडियो पे अच्छा रिस्पांस मिलता है और लोगों की और डिमांड आती है कि इस तरह की ट्रिक की ज़रूरत है तो मैं आपके लिए और भी इम्पोर्टेंट वीडियोस लेके आता रहूँगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।